Hello and welcome to the management classes. आज इस वीडियो में हम लोग Catch-Up Effect को डिस्कस करेंगे। इस Catch-Up Effect को हम लोग थ्योरी ऑफ कन्वर्जेंस भी कहते हैं। Catch-up Effect इसको इसलिए कहते हैं कि हम लोग ये देखते हैं कि डेवलपिंग कंट्री की ग्रोथ और डेवलप्ड कंट्री की ग्रोथ कैसे चलती है, किस तरीके से rate of growth developing country की ज़्यादा होती है with respect to the developed country. तो डेवलपिंग कंट्री तेज़ी से डेवलप करती हैं या पुअर कंट्री तेज़ी से डेवलप करती हैं और जल्दी से डेवलप कंट्री के बराबर आ जाती हैं, तो इसको Catch-Up Effect कहते हैं, इसलिए इसको कैचअप कहा गया है। कन्वर्जेंस इसलिए कहते हैं इसको थ्योरी ऑफ कन्वर्जेंस क्योंकि इस थ्योरी के अंदर एक पुअर कंट्री कन्वर्ज कर जाती है डेवलप कंट्री के साथ साथ, ठीक है। तो बेसिकली इस थ्योरी का सिंपली मतलब ही ये है, ये थ्योरी जो का स्टेटमेंट है कि पुअर या डेवलपिंग इकोनॉमीज की जो ग्रोथ है वो फास्टर होती है, यानी उनकी पर पर कैपिटा इनकम तेज बढ़ती है बनिस्बत डेवलप्ड कंट्री की पर कैपिटा इनकम से, ठीक है। और कुछ टाइम बाद सारी ही इकोनॉमीज जो डेवलप्ड इकोनॉमी होती है, पुअर इकोनॉमी है, वो अपनी आ, जो जिससे वो कंपेयर कर रहे हैं हम उसकी ग्रोथ को डेवलप्ड कंट्री से या रिच कंट्री से उसके बराबर पहुंच जाती हैं। या दूसरे शब्दों में और दूसरे अल्फाज में आप इसको ये भी कह सकते हैं कि पुअर कंट्री, पुअर इकोनॉमी और रिच इकोनॉमी जो होती हैं उनके बीच में जो ये डिफरेंस होता है वो एक टाइम में आकर बराबर हो जाता है, यानी कुछ टाइम बाद पुअर इकोनॉमी रिच इकोनॉमी के बराबर पहुंच जाती है। क्योंकि ये माना जाता है कि पुअर कंट्रीज के पास या लो इनकम कंट्रीज के पास ज्यादा अपॉर्चुनिटीज होती हैं बनिस्बत डेवलप कंट्री के, यानी इनके पास डेवलपिंग कंट्री के पास अपॉर्चुनिटीज ज्यादा है कि वो अपनी ग्रोथ को बढ़ाए। डेवलप कंट्री पहले ही उन अपॉर्चुनिटीज को अवेल कर चुकी होती है, ठीक है। अब इसके जैसे आप चीज लीजिए, टेक्नोलॉजिकल नो how है, तो टेक्नोलॉजी बेसिकली आप अगर डेवलप कंट्री के पास देखें तो पहले से है, वो उस पर काम कर रही है और डेवलप हो गई है, लेकिन वही टेक्नोलॉजी जब एक पुअर कंट्री के पास आएगी तो उसकी ग्रोथ तेज हो जाएगी, यानी अब वो जो डेवलप कंट्री है वो उस ग्रोथ तक पहुंच चुकी है और उसकी ग्रोथ अब हल्की हो गई है, लेकिन जो डेवलपिंग इकोनॉमी है उसके पास वो टेक्नोलॉजी अब आई है और वो तेजी से डेवलप करेगी और Catch-Up Effect उसके अंदर आएगा और वो पहुंच जाएगी। हालांकि सारी कंट्री में हमेशा ये ट्रू नहीं होता है, जो एम्पेरिकल एविडेंसेस हैं उसने इसमें डेटा कलेक्ट किया गया, रिसर्च की गई, उसमें देखा कि हाँ ये जो पुअर कंट्रीज हैं, डेवलपिंग कंट्रीज हैं, वो अवेलेबल एडवांटेज एडवांटेजेस को इफेक्टिवली यूज करती हैं और उनका जो ग्रोथ है वो फास्ट होती है और कैचअप कर जाते हैं वो लोग। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये हर जगह सेम है, कुछ जगह सही है, कुछ जगह नहीं भी है। और उसके कुछ पोटेंशियल रीजंस हैं कि क्यों इसमें Catch-Up Effect होता है। इसके लिए हम कुछ मेन जो रीजंस हैं उसको डिस्कस करें। सॉरी, रीजंस क्या हैं Catch-Up Effect के? सबसे पहले हम मान के चलें law of diminishing return. Law of diminishing return. दूसरा जो इसका रीजन बताया जाता है, replicate technology from other countries. Replicate technology from other countries. ठीक है, अभी हम एक एक करके सबको डिस्कस करेंगे। तीसरी है globalization and movement of labour and capital. Globalization and movement of labour and capital. तो ये तीन रीजन है, law of diminishing return, replicate technology from other countries, globalization and movement of labour and capital. अब हम इनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। पहले हम बात करें डिमिनिशिंग रिटर्न की। देखिए, डिमिनिशिंग रिटर्न हम लोगों ने पढ़ा हुआ है पहले से, इस पर कई वीडियोस पढ़ी हैं। डिमिनिशिंग रिटर्न का मतलब होता है कि अगर आप एक फैक्टर को बढ़ाते जाएं, बढ़ाते जाएं, बढ़ाते जाएं, तो एक वक्त में आके पहले तो आपको तेज मिलती है रिटर्न, रिटर्न तेज मिलता है, उसके बाद कम होता जाता है, कम होता जाता है और फिर ऑलमोस्ट खत्म होने लगता है। ठीक है, अब अगर हम बात करें ग्रोथ की, तो मान लीजिए ये आपके फैक्टर हैं, ये आपका कैपिटल है, ये आपकी ग्रोथ। ठीक है, आप जो देखिए वो आपकी ग्रोथ इस तरह चलती है। ठीक है, अगर आप यहां देखें तो इतने फैक्टर बढ़ाए, इतनी ग्रोथ मिली, ग्रोथ ज्यादा है यहां पर। ठीक है, लेकिन एक स्टेज यहां पर ऐसी आ जाती है कि इतने फैक्टर बढ़ाइए तो इतनी सी ग्रोथ मिल रही है, है ना। तो हम ये मानकर चलते हैं कि लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न हमें ये बताता है कि यहां पर हमारी, क्योंकि हमारे पास कैपिटल इन्वेस्टमेंट कम होता है, लो कंट्री, पुअर कंट्री के पास कैपिटल इन्वेस्टमेंट कम होता है, तो वो इस जगह पर होती हैं, इसलिए उनको ग्रोथ तेज मिलती है। लेकिन जो रिच कंट्रीज हैं वो यहां पहुंच चुकी होती हैं, उनका कैपिटल इन्वेस्टमेंट काफी ज्यादा होता है, इसलिए उनको जो मिलता है रिटर्न वो हल्के होता है। ठीक है, ये एक पहला रीजन है। आ, मैं एक एग्जाम्पल लूं, चलिए हम एक बात करें कि मान लीजिए एक एग्रीकल्चर इकोनॉमी है, इंडिया एक एग्रीकल्चर इकोनॉमी है, ठीक है, यहां पर लोग हाथ से अपने खेतों की जुताई करते हैं, लेकिन अगर एक मोटराइज ट्रैक्टर आ जाता है, अब आने लगा है, हर जगह हो गया है अब, तो क्या होगा, प्रोडक्शन एक साथ बढ़ जाएगा। लेकिन आप डेवलप्ड कंट्री की बात करें तो उनसे अच्छे अच्छे इंस्ट्रूमेंट वो पहले से यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो उनको और इन्वेस्टमेंट करने पर बहुत ज्यादा डेवलपमेंट नहीं होगा उनके यहाँ। लेकिन वही इन्वेस्टमेंट अगर हम पुअर कंट्रीज के अंदर करेंगे तो हमें अच्छा डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। दूसरा जो पॉइंट याद कीजिए, हमने मैंने अभी लिखा था ऊपर, वो क्या था, रिप्लिकेट टेक्नोलॉजी। रिप्लिकेट, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं टेक्नोलॉजी को, रिप्लिकेट टेक्नोलॉजी, ठीक है। इसका क्या मतलब है, देखिए ये एक और बहुत अच्छी एडवांटेज है पुअर कंट्रीज के पास कि वो अपनी टेक्नोलॉजी को एडवांस कंट्री की टेक्नोलॉजी से रिप्लिकेट करती हैं, उससे चेंज करती हैं। यानी जो टेक्नोलॉजी एडवांस कंट्री में चल रही है उस टेक्नोलॉजी को लेती हैं, और ऐसा नहीं है कि उसी सीक्वेंस में चलेंगी, जो टेक्नोलॉजी प्रेजेंटली उनके पास होती है उसी टेक्नोलॉजी को ले लेती हैं, इसलिए catch-up effect हो जाता है। आप, आप, आप एक, एक, एक एग्जाम्पल आप लीजिए, मैं दूं, बहुत आसानी से समझ में आएगा। एक बार लैंडलाइन फोन हुआ करता था। अब अगर आप लैंडलाइन फोन की बात करें तो हर किसी के पास लैंडलाइन फोन नहीं हुआ करता था, गरीब लोग लैंडलाइन फोन नहीं रखा करते थे, ठीक है। लेकिन जैसे ही मोबाइल फोन आया, अब हर आदमी, बच्चे बच्चे के पास, बड़े छोटे, अमीर गरीब, सबके पास आपको मोबाइल फोन मिलेगा, है ना। ये catch-up effect है। यानी एक टेक्नोलॉजी, अब, अब हो, होना तो ये चाहिए था कि यहां पहले सबके पास लैंडलाइन होता, उसके बाद हम मोबाइल पे आते, नहीं, यहां रिप्लिकेट कर जाते हैं हम, जो एडवांस टेक्नोलॉजी उस पर कर जाते हैं। इसलिए डेवलप, अब जो अमेरिका के अंदर कम्युनिकेशन सिस्टम है वो इंडिया के अंदर है, वही चाइना के अंदर है, वही रिच, जितनी रिच कंट्रीज उनके यहाँ वही सिस्टम चल रहा है, जितनी पुअर कंट्रीज उनके यहाँ वो चल रहा है। Catch-up effect हुआ यहाँ पर एक, ठीक है, कम्युनिकेशन इंप्रूव करने से। तीसरी बात जो मैंने बताई थी वो है ग्लोबल फोर्सेस।
ग्लोबल फोर्सेस का क्या मतलब है? देखिए, मल्टीनेशनल कंपनीज होती है, वो क्या कर रही हैं? ज्यादातर मल्टीनेशनल कंपनीज अपने प्रोडक्शन यूनिट्स जो हैं वो low cost, low labour cost, low labour cost countries के अंदर शिफ्ट कर रही हैं। जैसे यहां पर आ, आप बहुत सारी देखिए, ज्यादातर कंपनीज ने अपने प्रोडक्शन यूनिट या असेंबलिंग यूनिट चाइना में लगा दिए हैं, लेबर सस्ती है। इंडिया में लेबर सस्ती है। यहां पर कॉल सेंटर्स वगैरह बहुत बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज ने कॉल सेंटर इंडिया में खोल ली है क्योंकि लेबर कॉस्ट कम है यहां पर। इससे क्या हो रहा है, इनवर्ड इन्वेस्टमेंट होता है पुअर कंट्रीज के अंदर, जिससे उसकी वेज बढ़ती है, और अगर वेज बढ़ती है तो डेवलपमेंट होता है। यह हकीकत है कि ये सब जगह बराबर नहीं होता, यानी अगर यहां पर पुअर कंट्री के अंदर वेज बढ़ गई है तो वो एग्जैक्टली रिच कंट्री के बराबर नहीं होती, लेकिन जो पुअर कंट्री के अंदर वेज सिस्टम होता है उससे हायर हो जाती हैं, और जाहिर है जब वो हायर होंगी तो इस तरह बढ़ती रहती हैं और एक दिन पुअर कंट्री रिच कंट्रीज के आसपास पहुंच जाती हैं। कुछ लिमिटेशंस देखें, ये थ्योरी लगती तो ऐसे कि बहुत आसानी से काम कर रही है साहब, पुअर कंट्री बहुत जल्दी पहुंच जाएंगी रिच कंट्रीज के पास, लेकिन कुछ लिमिटेशंस भी हैं। मैं ऐसे ही बता रहा हूं। पहली लिमिटेशन, जितनी जो इस थ्योरी के अंदर जो हम सिस्टम लेके चले हैं वो डिपेंड करता है level of social investment and basic infrastructure. यानी हम ये कह रहे हैं कि जो सोशल इन्वेस्टमेंट या infrastructure, basic infrastructure advance country में है वो पुअर कंट्री में आएगा और पुअर कंट्री तेज ग्रोथ करेगी और ऊपर पहुंच जाएगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर हर कंट्री को अपॉर्चुनिटीज दे दी जाए, क्या वो उसको अवेल कर सकती हैं? क्या उनके पास लेवल ऑफ एजुकेशन है? क्या उनके पास लेवल ऑफ ट्रेनिंग है? क्या उनके पास एक्सपीरियंस है? जिन कंट्री के पास है वो कर सकती हैं, जिनके पास नहीं है वो नहीं कर सकता। तो ये इतना आसान नहीं है, ये किसकी लिमिटेशन है कि ये जो है इसके अंदर सिर्फ हम इंफ्रास्ट्रक्चर या सोशल इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, वो इन्वेस्टमेंट या इंफ्रास्ट्रक्चर यूज होगा नहीं होगा हम इस पर बात नहीं करते। पूरा हमारा जो डिपेंडेंसी है वो लोकल कल्चर और एक्सपेक्टेशन पर है। ठीक है, दूसरी बात है, हमने बात करी डिमिनिशिंग रिटर्न के बाद, तो डिमिनिशिंग रिटर्न जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो नहीं होता। क्यों? क्योंकि यहां तो हमने शॉर्ट रन में देख लिया, शॉर्ट शॉर्ट रन में देख लिया हमने यहां, तो यहां कम हो गया, बहुत कम हो गया अगर आप इसको देखें तो, ठीक है। लेकिन आप लॉन्ग रन में अगर हम बात करें तो ये तो यूं चलता चला जाएगा ना, ज्यादा चलेगा, तो जो हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं यहां पर वो नहीं होता। तो डिमिनिशिंग रिटर्न हमने यहां शॉर्ट रन में लिया, नहीं हुआ। जाहिर है लॉन्ग टर्म के टर्म के अंदर जो न्यू टेक्नोलॉजीज और आएंगी, भाई एडवांस के पास, हम ये कह रहे हैं कि साहब ये जो एडवांस के पास है वो पहुंच गई पुअर कंट्री के पास, ठीक है। लेकिन हम ये क्यों नहीं मानकर चल रहे, एक और जो इस थ्योरी ने इग्नोर किया कि उस वक्त तक एडवांस कंट्री और एडवांस टेक्नोलॉजी पे चली जाएगी, इसको इग्नोर किया है इसके अंदर जो लॉन्ग टर्म में होने वाला है। तीसरी बात, डाइवर्स रिस्पॉन्स टू ग्लोबलाइजेशन। हर कंट्री इक्वल नहीं होती, हर कंट्री के इकोनॉमिक फैक्टर, हर कंट्री के पॉलिटिकल फैक्टर अलग होते हैं। कुछ कंट्रीज की पॉलिसीज होती हैं कि साहब वो मान लीजिए एक कंट्री इंटरनेशनल ट्रेड को सपोर्ट कर रही है, एक नहीं कर रही, दोनों गरीब हैं, दोनों पुअर हैं, एक इंटरनेशनल ट्रेड पर जा रही है, एक नहीं जा रही, तो जो नहीं जा रही उस पर नहीं होगा। तो जो पोटेंशियल है एक मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ का वो कोई कंट्री एब्जॉर्ब कर सकती है, कोई कंट्री नहीं कर सकती, ये भी एक लिमिटेशन है। इसी के अंदर एक और पॉइंट आ जाता है, उसको और समझते चलें। हालांकि पॉइंट वो थोड़ा सा अलग है, लेकिन मैं सिर्फ चाह रहा हूं कि एक छोटा पॉइंट यहां कवर हो जाए, जिसको कहते हैं हम resource curse. The resource curse. Resource curse क्या चीज है? एक और इश्यू है जिसको हम मान के चलते हैं, ये ये रिसोर्स कर्स कहता है कि जो डेवलपिंग इकोनॉमीज हैं उनके पास नेचुरल रॉ मटेरियल बहुत ज्यादा होता है और उसके साथ इसी वजह से वो रैपिड रेट ऑफ ग्रोथ के लिए स्ट्रगल करती हैं, जो वो एक्सपेक्ट करती हैं और करना भी चाहिए क्योंकि उनके पास रॉ मटेरियल बहुत ज्यादा होता है। और इसी को रिसोर्स कर्स या डच डिजीज कहते हैं। डच डिजीज भी इसी का नाम है, जो ये कहता है कि abundance of raw material can cause, यहां बहुत सारे रीजन, यानी अबंडेंस ऑफ रॉ मटेरियल अगर है उससे क्या होता है। देखिए, अगर एक पुअर कंट्री के पास रॉ मटेरियल बहुत ज्यादा है या उसके पास नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज्यादा है तो उसका जो एक्सचेंज रेट है वो ओवर वैल्यूड हो जाएगा, जिससे उसका एक्सपोर्ट लेस कंपिटिटिव रह जाएगा। कोई चीज अबंडेंस होती है तो जाहिर है उसका कंपटीशन कम हो जाता है मार्केट के अंदर। दूसरी बात, जो अदर रिसोर्सेज हैं वो क्राउडिंग आउट हो जाती हैं, जो अदर रिसोर्सेज हैं वो क्राउडिंग आउट हो जाती हैं। इसी सेक्टर पर डेवलपमेंट का ध्यान रहता है और अदर पर नहीं रहता, जिससे जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो अनबैलेंस्ड हो जाती है। एक प्रॉब्लम ये आती है। तीसरी बात, जो रिसोर्सेज है वो मल्टीनेशनल कंपनीज ओन कर लेती हैं।
जो रिसोर्सेज है हमारे पास, वो मल्टीनेशनल कंपनीज आती हैं, वो आ, उसको अपनी ओनरशिप के अंदर ले लेती हैं, जिससे के अंदर फिर एक ये प्रॉब्लम आती है कि साहब वो हमारे यहां से पैसा भी बाहर जाएगा और जो उनके अंडर में है तो वो उनके सिस्टम के हिसाब से चलते हैं, तो हमारा सिस्टम उसके ऊपर बहुत ज़्यादा कम रह जाता है, एवरेज पीपल उससे बहुत ज़्यादा फायदा नहीं उठा पाते। ठीक है, तो यही था Catch-Up Effect. मुझे उम्मीद है समझ में आया होगा। बहुत छोटी वीडियो है लेकिन इंटरेस्टिंग है। कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.